एक समय था कि Bollywood के इस अभिनेता के ऊपर 90 करोड़ का कर्ज था, घर तक जाने की नौबत आ गई थी और रोज़ कर्जदार घर पर आते थे अपने उधार के पैसे वापस मांगने के लिए। और अब एक समय ऐसा है कि छः महीने के दरमियान में इन्होंने 100 करोड़ से भी ज़्यादा की प्रॉपर्टी खरीदी है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं इस सदी के महानायक Amitabh Bachchan की। Amitabh Bachchan 1990 के बाद का जो वो एक दशक था, जिस समय उनकी जो कंपनी थी, उस कंपनी ने जो पैसे उठाए थे मार्केट से, पिक्चर्स डूब गए जो उन्होंने बनाए थे, उनकी कंपनी भी नहीं चली। कहते हैं कि उस वक्त इनके ऊपर 90 करोड़ का कर्ज हो गया था और हालत इतने ख़राब हो चुके थे कि इनका जो खुद का घर था वो तक जाने की नौबत आ गई थी। इन्होंने कई इंटरव्यू में भी इसका जिक्र किया है, कहा है कि उस समय वो शायद उनके ज़िंदगी का सबसे ख़राब समय था, क्योंकि कर्जदार भी घर पर आते थे। एक बहुत ही एम्बैरेसिंग मोमेंट उनके लिए हुआ करता था। पर आज की यदि बात करें तो हर कोई बिग बी से अपना नाम जोड़ना पसंद करता है, उनके साथ पिक्चर में काम करना पसंद करता है, हर डायरेक्टर उनके साथ पिक्चर बनाने की भी ख्वाहिश रखता है। और प्रॉपर्टी और real estate की बात करें तो Amitabh Bachchan और उनके बेटे अभिषेक बच्चन ने पिछले कुछ महीनों में ही, खास करके मई, जून और अक्टूबर के महीनों में, बोरीवली के मागा थाने में, ओशीवारा में और मुलुंड में कुल मिलाकर जो प्रॉपर्टीज़ ली हैं, जिसमें कुछ घर हैं, तकरीबन 10 घर तो अभिषेक बच्चन और Amitabh Bachchan के मुलुंड में ही जो अक्टूबर के महीने में उन्होंने लिया था। उसके अलावा बोरीवली मागा थाने में भी घर लिए, ओशीवारा में कुछ 60 करोड़ की उन्होंने ऑफिस स्पेस लिया था। तो इन सबको जब जोड़ देते हैं तब 106 करोड़ की तो प्रॉपर्टी उन्होंने 6-7 महीनों के अंदर ही सिर्फ 2024 के उन्होंने लिया है। तो समय को बदलते हुए ज़्यादा समय नहीं लगता। एक वो भी समय था जब इन्हें सब लोगों ने बैंकरप्ट बोल दिया था और आज ऐसा समय है जहां उनका घर जा रहा था और आज ऐसा समय है कि उनके पास खुद इतनी प्रॉपर्टी है जो पिछले छः महीने में ही 100 करोड़ से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट उन्होंने real estate में किया है।